गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसा कि आपको पता है, हमारे एग्जामिनेशन मतलब कि 69 BPSC एग्जामिनेशन में बहुत कम दिन बचा हुआ है। तो अब हमें करना क्या है कि जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है महीने वाइज, जैसे कि हमारा आज टारगेट होगा दिसंबर के जो महीने, ऐसे तो लोग बोलते हैं आपको कि डेढ़ साल दो साल के Current Affairs पढ़ना चाहिए, लेकिन अब हमारे पास इतना कम समय बचा है कि हम आपको सिर्फ काम की चीज़ों को पढ़ेंगे, मतलब सात आठ महीने का। तो मैं ये सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें कि आपको दिसंबर से हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे, जनवरी के करेंगे, आपको फरवरी के करेंगे, आपको आइडिया लग गया कि हम लोग कहाँ तक करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हम करेंगे कि इसमें सारे इंपॉर्टेंट जो Current Affairs वाले पार्ट होते हैं वो पार्ट को हम लोग कवर कर लेंगे, ताकि हमारा जो Current Affairs वाला सेक्शन हो उस पर हमारा कंप्लीट कमांड हो जाए। हाँ, बस आपको एक बात ध्यान देना है, क्योंकि हम पुराने महीने से स्टार्ट कर रहे हैं तो कुछ फैक्ट्स ऐसे होंगे जो कि शायद अपडेट हो जाते हैं, तो उसके बारे में आपको ध्यान रखना होगा। वैसे तो मैं आपको पॉइंट आउट करते चलूंगा कि हाँ यहाँ पे देख लीजिएगा ये चेंज हो चुका है, तो वो आप भी थोड़ा उस चीज़ को लेके अवेयर रहिएगा, because हो सकता है कि मैं दिसंबर को करवा रहा हूँ और मैंने फिर मार्च का करवाया है, आपने मार्च का वीडियो देखा नहीं और आप दिसंबर वाले वीडियो फैक्ट्स को लेके चले जाओगे, ठीक है। तो इस बात का आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं कि आज के क्वेश्चन से कि क्या होता है अपना मेन मेन Current Affairs, और हम Current Affairs के अराउंड थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन भी लेते चलेंगे, क्या काम आता है। ये मेरा आपको इंस्टाग्राम है पी आर जे लाइव, आप यहाँ मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। ये मैं इसलिए डालता हूँ क्योंकि मैंने नया अकाउंट बनाया है, तो ये इतने कम पोस्ट है कि लोगों को ये लगेगा फेक अकाउंट है, तो इसलिए मैं इसको भी यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। चलो पहला question, which Prakash Utsav of Guru Gobind Singh Maharaj was celebrated in the year 2022? Obviously जब मैं ईयर बोल रहा हूँ तो आपको ये दिसंबर में आता है, तो आपको इसीलिए ये नोन बात है, ठीक है। 356, 352, 354, 359, none none of the above. अच्छा देखिए, आपको जैसा कि हमारे चेयरमैन ने ये बोला है कि अब चार ही ऑप्शन आने वाले हैं, तो प्रॉब्लम ये है कि उन्होंने ये नहीं बताया है कि ये अपना मोर देन अबव और नन ऑफ the above जो फिफ्थ ऑप्शन था वो हटेगा कि नहीं हटेगा। हमें बस ये बताया गया कि बस चार ऑप्शन आएंगे, तो हम मान के चलेंगे कि ये वाला ऑप्शन अभी भी आ रहा है, because हम हर समय के लिए तैयार है, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन पे फिर से आता है, तो इस चीज़ का बताओ आंसर क्या होगा। हाँ, इसका आंसर है 356। और ये बताइए, देखिए इनके गुरु गोविंद जी महाराज के बारे में हमको जनरली लगभग सब कुछ पता होना चाहिए, because इनका जन्म पटना में हुआ था, तो इनके बारे में अगर चीज़ें हमें जितना ज़्यादा पता रहेंगी, because question अगर सिखिज्म से आएगा तो जनरली आपको इनको रिलेट रिलेट करके ही आएगा। ऐसा नहीं कि गुरु नानक जी महाराज के क्वेश्चंस नहीं आ सकते हैं, लेकिन सिंस ये बिहार से रिलेटेड है तो इनका इंपॉर्टेंस थोड़ा बढ़ जाता है, ठीक है। तो आंसर अपना है 356। अगर मान लो आपसे पूछ दे कि 2023 में कौन सा सेलिब्रेट किया जाएगा, मतलब ये हुआ नहीं है because exam तो हमारा सितंबर में ही हो रहा है, तो फिर इसके हिसाब से आप एडजस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन में आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे दिया जा सकता है, ठीक है। अब चलो थोड़ा सा हम लोग डिटेल देख लेते हैं, क्योंकि आ, जितना अगल बगल के इन्फॉर्मेशन को हम लोग कलेक्ट करते चलेंगे उतना ज़्यादा ही चीज़ें हमारी कॉम्प्रहेंसिवली कवर होगी। और आपको ये पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बस जो जो पॉइंट बोलने जा रहा हूँ वो वो आप याद रखिएगा। वो मैंने इसलिए रंगीन करके रखा होता है कि पहला बात, गुरु गोविंद जी का जन्म कहाँ हुआ है, तो सोलह सौ सिक्सटीन सिक्स, सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटी सिक्स, ये सबको पता होना चाहिए, ये गलती आप कर नहीं सकते हैं कि आपको पता नहीं है, ठीक है। कहाँ जन्म हुआ था, तो पटना में हुआ था, ठीक है। अब ये आ, किनके बेटे थे, तो गुरु तेग बहादुर। तो तीन फैक्ट्स हमारे हो गए जो कि हमें एकदम पता होना चाहिए किसी भी स्थिति में, ठीक है। अब आता है कि इन्होंने क्या किया है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज वो हम देखते हैं, ठीक है। तो एक वर्ड है यहाँ पे, he formalised the Sikh initiation ceremony Amrit, ठीक है, और क्रिएटिंग द खालसा पंथ। ये इनका पहला जो इंपॉर्टेंट चीज है वो हमें पता होना चाहिए कि इन्होंने खालसा पंथ बनाया, ठीक है। उनके बाद दूसरा क्या है, ही कंपाइल्ड, देखो कंपाइल्ड वर्ड से कंफ्यूज मत करना, ये पहले भी हो चुका है, लेकिन ये कंपाइल्ड का इंपॉर्टेंस ये है कि इसके बाद कोई भी गुरु नहीं आएंगे, ये बोले गुरु गोविंद जी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखिएगा कि उन्होंने बोला कि ही compiled the Guru Granth Sahib, the central religious scripture of Sikhism and declared it as the eternal Guru. ये आपको दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गया, ठीक है। अब तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट आता है, ये सब आप छोड़ दीजिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आ, मतलब हमारे एग्जाम के पर्पस है, ऐसे तो ये बहुत बड़ी बात है, इवेंचुअली ये यही सबसे बड़ी बात है, लेकिन हमारे एग्जाम के पर्पस से, ठीक है। He promoted the concept of Sant Sipahi, that is saint soldier. मतलब तीन चीज हमने जान लिया, सेंट सोल्जर किसने स्टार्ट किया, खालसा किसने स्टार्ट किया, इटर्नल गुरु, और जन्म, प्लेस और इनके फादर का नाम जो कि इटसेल्फ आपको हिमसेल्फ गुरु थे, ठीक है। अब चलिए पहले ये भी देख लेते हैं, क्योंकि 15 सितंबर आपको हमारा जो नेक्स्ट बैच हो रहा है वो स्टार्ट होने वाला है। तो आप अगर बिहार, तो जिससे कि हमारा ये अपना एग्जाम चल रहा है वही, लेकिन मान लीजिए कोई और बच्चे भी देख रहे हैं इस Current Affairs को, तो आप भी अगर अपने स्टेट में एसडीएम बनना चाहते हैं और अगर एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना चाहते हैं तो हमारा फाउंडेशन कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप कोड PRJ लाइव करते हैं तो आपको ये डिस्काउंट भी मिलता है। इस कोर्स से आपको मिलता क्या है, आपको लाइव क्लासेस, हम लोग सिर्फ रिकॉर्डेड नहीं देते हैं, हम लोग लाइव भी बात करते हैं एंड उसको रिकॉर्ड भी करके दे देते हैं, ठीक है, ताकि आपको रिवीजन करने में आपको हेल्प मिले, ठीक है। अब उसके बाद आपको वो रिवीजन नोट्स भी मिलते हैं, क्योंकि आप बहुत बच्चे पढ़ तो लेते हैं लेकिन रिवीजन नोट्स कभी बना नहीं, उसको हम लोग क्रक्स नोट्स बोलते हैं, ठीक है। पर्सनल मेंटर्स और ऐसे बहुत सारे फैसिलिटीज मिलते हैं। चलिए हम लोग अपने फिर से काम पे आते हैं, ठीक है। अब आते हैं यहां से हम लोग कुछ कुछ फेमस, सब फेमस चीज जानेंगे जो एग्जामिनेशन पर्पस के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सिखिज्म के फाउंडर कौन थे, तो गुरु नानक जी थे, ठीक है। आ, ये थे फर्स्ट। इनका जन्म कहाँ हुआ था, तलवंडी में हुआ था, जो कि नानका साहेब है पाकिस्तान में। इन्होंने जो पोएम बनाया उसको कहते हैं शब्द, ठीक है। तो ये आ, जान लीजिएगा। इनका डेथ कहाँ हुआ, तो ये करतारपुर में। तो तलवंडी, करतारपुर, शब्द और फिर फर्स्ट गुरु, ये गुरु नानक जी हमारा खत्म हो गया, ठीक है। मतलब कि इनका इंफॉर्मेशन हम लोग का यहाँ पे खत्म हो जाता है। फिर गुरु अंगद देव जी, ये थे सेकेंड सिख गुरु। इनका जो मेन कंट्रीब्यूशन था सिखिज्म के लिए वो था गुरुमुखी। हमारे फाउंडर गुरु नानक देव जी हो गए, और जो गुरुमुखी आपको हुआ वो कौन निकाल रहे हैं, गुरु अंगद देव जी निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा दूसरा हो गया। फिर आता है तीसरा, फिर गुरु अमरदास जी ने क्या किया, ये थर्ड। देखिए ये सेकंड थर्ड मत याद रखिएगा, बिकॉज इतने हम लोग फैक्ट्स याद रखेंगे तो नहीं हो पाएगा। हम कम से कम इतना ज़रूर कर सकते हैं कि जो फाउंडर हैं और गुरु गोबिंद जी जो पटना से रिलेटेड है उन्हें ज़रूर याद रखें। तो फाउंडर गुरु नानक जी हो गए, और जो पटना में बॉर्न हुए हैं वो आपको कौन हो गए, गुरु गोबिंद जी, ठीक है। और उसके बाद जो हर गुरु का मेन मेन कंट्रीब्यूशन था वो हम याद रखेंगे। जैसे आपको सेकंड गुरु जी का हो गया, आपको तो गुरुमुखी हो गया। फिर अपने थर्ड आपको गुरु जी का क्या हो गया, तो लंगर, जो आपने देखा होगा आपको पंजाबी कम्युनिटी हर जगह खाना खिलाते रहती है, तो वो गुरु अमरदास जी ने स्टार्ट किया था, ठीक है। और फिर गुरु रामदास जी ने क्या स्टार्ट किया, तो इन्होंने अमृतसर को पहले फाउंड किया, मतलब कि बसाना शुरू किया। और दूसरा इनिशिएटेड गोल्डन टेम्पल, जो गोल्डन टेम्पल आज बहुत फेमस है, उसे किसने बनाना शुरू किया था, तो आपको फोर्थ सिख गुरु रामदास जी। ये बस याद रखिएगा, यहाँ पे वर्ड जो इंपॉर्टेंट है इनिशिएटेड, इन्होंने खत्म नहीं किया, अभी भी ये बन रहा है। उसके बाद हमारे नेक्स्ट गुरु जी आएंगे जिन्होंने आपको गोल्डन टेम्पल को इवेंचुअली खत्म किया, ठीक है, आ, मतलब बनाना खत्म किया। आ, गुरु अर्जन देव जी, आ, ये मत याद करिएगा क्योंकि ये अगर याद कर सकते हैं तो ज़रूर याद कर लीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा डेटा इवेंचुअली आपके लिए मतलब खतरनाक हो जाता है। अब इन्होंने ख़त्म किया कौन, तो अर्जन देव जी ने ख़त्म किया है। और इन्होंने क्या किया, compiled and installed Guru Granth Sahib as the central religious scripture, कि हमारे रिलीजन का जो सबसे मेन अब स्क्रिप्चर रहेगा वो गुरु ग्रंथ साहिब रहेगा, ठीक है। और became the first Guru to be martyred, मतलब अपने रिलीजन के लिए सैक्रिफाइस दिया उन्होंने, ये पहले ऐसे गुरु थे, ठीक है। अब गुरु हरगोबिंद जी ये सिक्स्थ गुरु थे, ये हमें जानना है बस। गुरु हर राय जा, हर राय जी ये सेवेंथ गुरु थे। फिर गुरु हर कृष्ण जी ये एट्थ गुरु थे। ये इनके बारे में जो हमें इंपॉर्टेंट जानना है कि ये शॉर्टेस्ट टाइम के लिए रहे थे और ये बहुत यंग थे जब ये गुरु बन गए थे। इनफैक्ट ये गुरु बन गए थे अपने पांचवें साल में और इनका डेथ हो गया था आठवें साल में। तो ये हमें याद रखना है क्योंकि गुरु हरकृष्ण जी का आपको आ, बहुत जल्दी ये गुरु बन गए थे, इसलिए एक स्पेशल बात हो जाती है, ठीक है।
फिर अपने आते हैं गुरु तेग बहादुर जी, आ, ये आपको, ये भी मार्टेड हो गए थे आपको defending the rights of the religious freedom. तो ये देखिए कितनी बड़ी बात है कि आ, आ, हम हमें हमेशा अक्यूज़ किया जाता है इस बात को लेके कि हम right to freedom, right to speech ये सब नहीं समझते हैं, ये हमने आ, बाहर से लिया है। लेकिन आप हमारे इतिहास को खंगाल के देखिएगा तो हर रिलीजन में आपको वो हिंदू हो, आपको जो भी यहाँ से बुद्धिज्म हो, कोई भी रिलीजन यहाँ से जो निकला है, हम इस कल्चर में ये ऑलरेडी ये हमारे पार्ट था, ये हमारे आपको हिस्सा था, ठीक है। तो मतलब इंडिया एक बहुत हिस्टोरिकली एनरिच कंट्री है जिसको मतलब ब्रिटिशर्स ने बहुत गलत तरीके से आपको मिस रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। अब लास्ट हमारे गुरु जो आते हैं वो है गुरु गोविंद जी, आ, खालसा पंथ जैसा हम लोग पढ़ चुके हैं। फिर आपको ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि एग्जामिनेशन पर्पज से इंपॉर्टेंट है। आपको composed hymns and wrote Zafarnama. Zafarnama क्या था? Letter to the Mughal emperor Aurangzeb, ठीक है। तो पहले तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है, गुरु गोविंद जी आपको किस मुगल एम्परर के समय थे? तो औरंगजेब के समय थे, और साथ में आपको बहादुर शाह के भी समय थे, क्योंकि औरंगजेब के मरने के बाद भी आपको गुरु गोविंद जी थे, ठीक है। एक तो हो गया ये कि जफरनामा किसको लिखा था, दूसरा आपको Guru Gobind ji the tenth Sikh Guru had accepted the rank of Jat and Sawar under the Mughal emperor of Bahadur Shah, ये बात भी याद रखिएगा after the death of Aurangzeb. तो देखिए आई होप मैंने आपको सिखिज्म के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दे दिए, किसने लंगर स्टार्ट किया, किसने आपको अमृतसर बनवाया, किसने आपको खालसा स्टार्ट किया, आपको फाउंडर कौन थे। तो सिखिज्म से इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आने वाला है और आपको इससे क्वेश्चन आता ही आता है, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको सारे पता हो गए, ठीक है। According to the report released by IRDA, how many people are insured per thousand people in Bihar. देखो ये उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है तो इतना इसको ध्यान मत देना, क्योंकि आ, ये जब क्वेश्चन बन रहा था तो ये इंपॉर्टेंट था, लेकिन अब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है अगर आप पूरे मतलब छः आठ दस महीने को सोच के देखिएगा तो, इसीलिए उतना इंपॉर्टेंट है। लेकिन फिर भी क्योंकि ये रिपोर्ट निकला था तो इसलिए हमको जानना ज़रूरी होता है। ये आपको इसमें अपना क्या है वन सिक्सटी फाइव आंसर होगा, how many people are insured per thousand, ठीक है। मतलब कि अगर एक हज़ार आदमी है आ, आपको बिहार में, तो आपको लगभग एक सौ पैंसठ आदमी इतने हैं जो कि इंश्योर्ड होते हैं, ये ये क्वेश्चन में बताया जा रहा है, ठीक है। कभी कभी आपको ऐसे न्यूमेरिकल फैक्ट्स वाले, रैंकिंग वाले फैक्ट्स अजीब अजीब से आते रहते हैं, बहुत कम आते हैं लेकिन आते हैं, तो इसीलिए हमारा मजबूरी हो जाता है कि हमें ये मेंशन करना पड़ेगा, because कल को आ गया तो फिर हमें अफसोस आएगा कि क्यों नहीं मेंशन किया हमने, ठीक है। तो अब हम क्या देखते हैं, अभी जो हम करने जा रहे हैं इस पर आप ध्यान रखिएगा, आपको कुछ पढ़ना नहीं है, मैं जो बताऊंगा बस उस पर आपको ध्यान देना है। क्या ध्यान देना है कि हम आईआरडीए आपको एक रेगुलेटरी बॉडी है, ठीक है, इंश्योरेंस रेगुलेट करती है। तो हम क्या करेंगे कि जो भी इंपॉर्टेंट रेगुलेटरी बॉडी होती है उसका फाउंडेशन ईयर और उसका कौन सा एक्ट के थ्रू बना, ये दो फैक्ट्स बचानेंगे और कुछ भी नहीं जानने वाले हैं, क्योंकि इससे क्वेश्चन कभी कभी आते रहता है कि आरबीआई कब बना है, आपको फिर मान लीजिए पूछ देगा कि नेशनल ह्यूमन राइट कब बना है, तो ये वाले फैक्ट्स कभी कभी आते रहते हैं। तो इसीलिए बस फाउंडेशन ईयर और फिर दूसरा हमारा उसका एक्ट, किस एक्ट के थ्रू। जैसे देखो ये बना है 1935 में, लेकिन ये एक्ट है 1934 का। अब ये क्वेश्चन आ जाएगा तो आप वहां पे यहाँ लिखा रहेगा 1935 और वहां पे आप लोग सही करके आ जाइएगा और अननेसेसरी मार्क्स लूज कर जाइएगा। तो इसी दो चीज़ पे आप ध्यान दीजिएगा, जब मैं स्लाइड कन्वर्ट करते रहूँ तो इस पे आप ध्यान देना आपको, ठीक है। तो अगर आपके पास पेन है तो ज़रूर लिखते जाइए, ये सब फंक्शन आपको पता होता है। ये मैंने बस उन स्टूडेंट के लिए लिखा है जो एकदम नए हैं और उनको एकदम आइडिया नहीं होता है, इस उनके लिए लिखा है, अदरवाइज ये लिखने का ज़रूरत भी नहीं था, ठीक है। तो चलिए, पहला रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब फाउंड हुआ है, तो आपको, और ये मंथ मत याद करिएगा, मंथ अगर आता है तो समझिएगा कि किसी को इसका आंसर नहीं याद आएगा, क्योंकि मंथ याद करने जाइएगा तो अननेसेसरी बर्डन हो जाएगा, ठीक है। तो पहला आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया तो 1935 से बना है, किस एक्ट के थ्रू, तो reserve bank of India act 1934। दूसरा ये सेबी, सेबी कब बना है आपको, तो 1992 में सेबी एक्ट ऑफ 1992 से बना है, ठीक है। अब देखिए, मैं आपको ये बता नहीं रहा हूं कि security market and protects investor interest, because ये मान के चल रहा हूं कि आपको पता होगा, ठीक है। और जो नए बच्चे हैं वो एकदम, जो इनको एकदम नहीं पता है वो इसको रीड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन एग्जामिनेशन में क्योंकि सिर्फ ये आता है इसीलिए मैं इसी पे ध्यान दिलवा रहा हूँ, ठीक है। अब आता है यही हमारा जो क्वेश्चन था आरडीआई, ये कब बना है आपको, तो 2000 में, और इसका एक्ट कब है आपको, तो 1999 में, ठीक है। Insurance regulatory and development authority of the India, competition, ये सारे रेगुलेटरी बॉडी ऑफ इंडिया है, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया कब बना है, तो 2003 में, और इसका एक्ट कब है, 2002। इसको बस ऐसे क्या करिएगा, एक कॉपी लीजिए, उसमें सीसीआई लिखिए, ऐसे लिखिए फाउंड ऑन और एक्ट इन, बस हर जगह यही दोनों लिखते जाइए, क्या कि जब रिवीजन करें तो आपके पास सारा, ये मैं बहुत मेहनत से ये कंपाइल करके लाता हूँ, इतना ईजी नहीं होता, हर वेबसाइट पे जाना होता है, फिर पढ़ना होता है, फिर लाता है, ठीक है। मैं आपके ही बेनिफिट के लिए काम किया हूँ, तो कोशिश करिएगा कि आप इसका अच्छे से फायदा उठाएं, ठीक है। ये हमेशा के लिए आपका एक नोट्स बन जाएगा, ठीक है। अब आते हैं नाबार्ड, नाबार्ड, अच्छा ये फुल फॉर्म भी देखते चलिए, क्योंकि मुझे लगता है कि नाबार्ड का फुल फॉर्म तो सबको पता होगा, लेकिन नहीं, मुझे पता है कि बहुत एक समय मुझे भी इस बात फुल फॉर्म नहीं पता था, तो आप फुल फॉर्म भी देखते चलिएगा कि नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, मतलब हर इंस्टीट्यूट का, ठीक है। तो national bank for agriculture and rural development आपको ये होता है नाबार्ड। ये बना कब है, 1982, इसका एक्ट कब है, 1981, ठीक है। हाँ, फिर drug controller general of India, इसका आपका नाम बहुत बार सुने होंगे, बहुत सारे आर्टिकल में आते रहता है, लेकिन आदमी को जनरली इसके बारे में पता नहीं होता, ठीक है, तो इसीलिए मैंने इसको लिया हुआ है। सबसे बड़ी बात क्या है कि इसका जो फाउंडिंग ईयर है ये अगर एग्जामिनेशन में आ जाएगा तो आदमी बहुत हाई चांस है कि गलत करके आ जाएगा, कि आदमी कैसे सोचेगा कि उस समय थोड़े कोई ड्रग था, उस समय मेडिसिन का अपना ज़रूरत थोड़े था, तो ये तो नहीं ही होगा आंसर, आंसर कुछ सिक्सटी सेवेंटी में होगा। तो इसीलिए ये सब क्वेश्चन बहुत ट्रिकी हो जाता है, ठीक है। ये क्योंकि थोड़ा आपको अलग है तो इसलिए इसके मैंने हाईलाइट कर दिया है इसका फंक्शन को कि quality, safety and efficacy of the pharmaceuticals, मतलब दवाई कैसा बन रहा, अच्छा बन रहा, नहीं बन रहा, उसके बारे में देखता है, ठीक है। अब ये क्या है, pension fund regulatory and development authority, मैं इसको पफाडा बोलता हूँ, ठीक है। वैसे ही इस पे देखिए, यहाँ पे देखिएगा बहुत बड़ा ट्रिक है, बहुत बड़ा ट्रिक है आपको। ये फाउंड है 2003 में और इसका एक्ट है 2013। ये कैसे हो रहा है, क्योंकि 2003 में ये ऐसे फाउंड हुआ था, इंटरिम पेंशन फंड, इंटरिम ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, fund regulatory and development authority was established through a resolution by the government of India. और ये क्या है, ये एक्ट है, तो ये दोनों का अंतर है, इसलिए इसमें याद रखिएगा कल को क्वेश्चन आता तो आपको अकॉर्डिंग टू the question आपको दिमाग लगाना है, ठीक है। नेशनल ह्यूमन राइट आपको कब बना है, तो 1993 में, एक्ट भी इसका 1993 में, ठीक है। ये किधर गया, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया आपको कब बना है, 1933 में। कैन यू इमेजिन, अगर आपको क्वेश्चन आएगा तो आप इसको कभी टिक करिएगा, कभी नहीं, आपको हमेशा लगेगा कि अरे इसमें तो इंडिया वर्ड जुड़ा हुआ है तो 100% चांस है कि ये 1950 के बाद ही बना होगा। तो इसीलिए ये सब डेटा हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, क्योंकि ये रिप्लेस हुआ है आपको, इसीलिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। किससे रिप्लेस हुआ है, national medical commission, N M C, ठीक है। ये किसको रिप्लेस किया, मेडिकल कमीशन ऑफ इंडिया को रिप्लेस किया। अगर ये रिप्लेस किया है इसको तो ये कोई एक्ट से आया होगा, हाँ एक्ट से आया है, 2019 में इसका आया था एनएमसी एक्ट 2019, ठीक है। तो ये इसीलिए इंपॉर्टेंट हो गया कि ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब एआईसीटी, जैसे आपने कभी सीबीएसई स्कूल में पढ़ के निकले हो, आपको पता है कि आपका ये जो पढ़ाने वाला जो पढ़ाई का क्वालिटी कैसा हो, इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन गाइडेंस देने वाला होता है वो इंस्टीट्यूट 1945 का, ठीक है। लेकिन इसका एक्ट कब है, 1987। तो ये सब डिफरेंसेस है, ये सब अगर हमें नहीं पता रहेंगे तो हम पक्का वहां पे गलत करके आ जाएंगे, ठीक है। फिर आता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, आप वही बस नोट करते चलिए फाउंडिंग ईयर एंड इसका फाउंडिंग एक्ट, ठीक है, 2003 एंड 2002। नेशनल फार्मासी, ये इससे बहुत लोग कंफ्यूज कर जा कंफ्यूज कर जाते हैं, डी डायरेक्टर जनरल जो हम लोग अब पीछे किया था उससे कंफ्यूज कर जाता है, तो वो कंफ्यूज नहीं करना। ये आपको 1997 और ये ऑर्डर से बना हुआ है, ये याद रखिएगा, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो ये, ये इस पॉइंट पे हमेशा ध्यान दीजिएगा। फिर आता है एफएसएसएआई, ये कब बना है, 2011, लेकिन एक्ट इसका है 2006, और ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, चलिए इसको छोड़ दीजिए, मुझे कम उम्मीद है कि आएगा। आ, फिर आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आते रहता है आपको, national commission for scheduled caste कब है? 2004, आपको एक्ट है 2003, शेड्यूल्ड ट्राइब भी आपको वही है 2004 और आपको एक्ट है 2003, ठीक है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ये भी आते रहता है 2010, इसके एक्ट भी 2010 है। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन उन्नीस सौ बिरानवे, एक्ट है 1990। तो I hope, मुझे लगता है ये लास्ट लिस्ट था, तो I hope आपने लिस्ट बनाया होगा। और सिर्फ, अच्छा एक और बचा हुआ है, central water commission 1945, not a statutory body, इसीलिए मैंने ये वाला मेंशन किया था कि इसका कोई एक्ट नहीं है, ये बस एज अ ऑफिस होता है, जॉइंट ऑफिस काम करता है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के, इसीलिए इसका कोई एक्ट नहीं है, ठीक है। सीपीसीबी जो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, ठीक है, इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है कि बना तो 1974 में, बना था पहले किसके, पानी, पहले बना था वाटर प्रिवेंशन कंट्रोल एक्ट के अंदर 74, बाद में ऐड हो गया आपको एयर प्रिवेंशन कंट्रोल एक्ट के अंदर भी, मतलब 74 एंड 81। तो ये बात को आपको ध्यान देना। अगर क्वेश्चन आए कि in which act CPCB was establish, तो हम लोग क्या बोलेंगे आपको वाटर पोल्यूशन एक्ट 74 में, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा। फिर आता है, चलिए, तो देखिए इतना कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट मैंने बना के आपके लिए लाया हूँ कि आपको कहीं भी समय खोजना ना पड़े। और जो इम्पोर्ट, ऐसे तो और भी बहुत सारे रेगुलेटरी बॉडी बचे हुए हैं, लेकिन मुझे लगा जो जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको इकट्ठा लेके आया हूँ। और जो मेन चीज़ होता है, कब फाउंड हुआ है, कौन सा फाउंडिंग एक्ट है, और जो बच्चे नहीं जानते उनके लिए एक लाइन ऑफ फंक्शन की वो काम क्या करता है, ठीक है। तो I hope अब आपका ये बात क्लियर हो जाएगा, इस बात पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। फिर आता है टू कंप्लीट द कोर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर याद रखिए, आ ही सकता है ये क्वेश्चन क्योंकि ये हमारे लिए बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, ठीक है। To complete the Kosi Mechi link project between whom an agreement was signed in December 2022। पहला है डिपार्टमेंट ऑफ मिनरल, देखो मिनरल होगा आपको लगता है, क्योंकि यहाँ तो रिवर या कनाल की बात हो रही है, तो इसको तो हम लोग काट सकते हैं कि ये गलत होगा। Department of environment and national water development agency, हाँ अभी पॉज कर सकते हैं कि हो सकता है। Department of science and technology and national water development, देखो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का आपको लगता है कि वाटर, इरिगेशन, कनाल, ये सब सारी चीज़ों में आ, काम होगा, मुझे नहीं लगता कि इतना स्ट्रॉन्ग इनका काम हो सकता है, तो इसको भी हम लोग काट सकते हैं। फिर आता है department of water resources and national water development, देखो ये सबसे अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा है। क्यों? क्योंकि डिपार्टमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सेज है, मतलब कि आप हमारा पानी, नदी का जो भी तालाब का पानी कैसे इस्तेमाल करते हैं, and national water development agency, मतलब कि कोई वाटर पे कोई काम करने वाला एजेंसी होगा, वो, वो दोनों साथ में, मतलब कि वाटर का इस्तेमाल कैसे करिए और वाटर पे चीज़ें कैसे बनाइए। तो हाँ, ये हमें गेस से भी लग रहा है कि ये सही होगा और आंसर भी यही सही है, ठीक है। ये क्वेश्चन को देखिए मैंने अप्रोच इस तरीके से इसलिए किया है क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि हम क्वेश्चन देख के आते हैं, हमें लगता है कि अरे ये तो पढ़ा ही नहीं, लेकिन आप देखिए मैं अगर इसको नहीं भी पढ़ा होता तब भी इस क्वेश्चन को मैं बना पाया कि नहीं बना पाया कि हाँ मिनरल को तो काट सकते हैं, हाँ इसमें थोड़ा डाउट है क्योंकि इन्वायरमेंट भी हो सकता है, वाटर भी हो सकता है, लेकिन इन्वायरमेंट थोड़ा ब्रॉडर टॉपिक है, इसमें सिर्फ पानी नहीं आता है, इसमें बहुत कुछ आता है, तो इसको अभी होल्ड पे रख सकते हैं। साइंस को हमने काट दिया लॉजिकली और ये सबसे अप्रोप्रिएट लग रहा है, तो इसको हमने चुन लिया कि ये आंसर अपना होगा, ठीक है। अब चलो इसमें भी थोड़ा सा इंफॉर्मेशन पढ़ ले रहे हैं कि ये जो कोची आ, आ, ये आपको बन रहा है इवेंचुअली वो कहाँ पे और कैसे बन रहा है। तो व्हाट, पहले तो ये हमारा क्लियर हो गया कि ये कौन सा है। अब ये कहाँ पे बन रहा है, तो ये सीमांचल एरिया में बन रहा है। सीमांचल एरिया के अंदर क्या क्या आता है तो बताइए पूर्णिया वाले लोग, पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज, अररिया, ये चार एरिया को ये कम्प्लीटली चेंज कर देगा। ये कम्प्लीटली आपको एक नया लैंडफॉर्म आपको बना देगा अगले कुछ सालों में, क्योंकि यहाँ पे पानी अब ऐसे ऐसे जगह पे पहुंच जाएगी जहाँ पहले कभी नहीं पहुंचा था, ठीक है। ये इसका जो कॉस्ट है, ये शेयरिंग क्या है, ये सिक्सटी परसेंट सेंट्रल है, फोर्टी परसेंट स्टेट है, ठीक है। ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको याद रखने हैं, बिकॉज आप जब ये टॉपिक पढ़िएगा तो आपको आधा अधूरा इन्फॉर्मेशन मिलेगा, फिर आधा अधूरा बच जाता है। मैं आपके लिए सारे एग्जाम रिलेवेंट टॉपिक के इन्फॉर्मेशन आपको लेके आ गया हूं ताकि आपको कहीं इधर से उधर फैलना ना पड़े, ठीक है। अब कोसी मेची प्रोजेक्ट है, ये आपको यहाँ पे पानी जा कहाँ से कहाँ तक रहा है ये भी हमें जानना पड़ेगा। स्टेट हमने देख लिया, शेयरिंग देख लिया, स्टेट बोल रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट देख लिया। अब कहाँ से कहाँ, divert a part of the Kosi river, मतलब कि कोसी से हम लोग निकाल रहे हैं, कहाँ भेज रहे हैं, एग्जिस्टिंग हनुमान नगर बराज में। अब वहां से क्या होगा, by way of 117 kilometre link canal to the Mechi river, मतलब कि हमारे पास कहाँ से कहाँ जा रहा है, कोसी से मेची रिवर जा रहा है। मेची रिवर आपको कहाँ होता है, महानंदा बेसिन में आता है। ये भी आपको क्वेश्चन आ सकता है, याद रखिएगा। सौरव ऑफ बिहार किसको कहते हैं, तो वो कोसी रिवर को कहते हैं। तभी तो इसको, इसका जो सौरव बिहार इसको क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इसके पास बरसात में इतना ज़्यादा पानी हो जाता है कि वो पूरे सीमांचल एरिया को कम्प्लीटली बाढ़ के कंडीशन में झोंक देता है। अब वहाँ का पानी अगर दूसरे थोड़े खाली जगह पे अगर हम लोग भेज दे तो ये रिलेटिवली हमारा बाढ़ का मैनेजमेंट भी हो जाएगा एंड साथ में आपको प्रॉपर इरिगेशन के आपको वेन्यूज भी चालू हो सकते हैं, ठीक है।
अब ये तो हमने कर लिया, हमारा बिहार वाला क्वेश्चन 90% इसी से आएगा, लेकिन you never know, आपको जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट, उससे भी क्वेश्चन आ सकता है, इसीलिए मैंने वो भी दिया हुआ है आपके लिए, केन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट, ठीक है। ये क्या कर रहा है आपको, ये आपको केन रिवर से, इसको कैसे याद रखोगे, जैसे आपका नाम है वहीं से रिवर फ्लो कर रहा है, ठीक है, ये याद रखिए केन बेटवा आ, आ, क्या नाम है, रिवर लिंक प्रोसेस, और इसमें भी कोसी से मेची, ठीक है, जो पहले नाम आ रहा है उसमें आपको ज़्यादा पानी है, वहाँ से पानी दूसरे वाले में हम लोग डाइवर्ट कर रहे हैं to the Betwa region in the Madhya Pradesh and Uttar Pradesh. अच्छा, ये भी आपको क्वेश्चन आ सकता है कि ये दो स्टेट के बीच में है, मध्य प्रदेश और यूपी में, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एमपी के बीच में ये बात हो रहा है, ठीक है। अब आ, ये देखो थोड़ा सा कोसी के बारे में हम लोग इन्फॉर्मेशन ले ले रहे हैं कि आ, कोसी आ, होता क्या है। तो Sunkoshi river largest of the seven river, ये सप्त जो कोसी है वो नेपाल में आपको सात धाराओं से बना हुआ है, ठीक है। उसमें जो सबसे बड़ा है वो है सनकोशी, ठीक है। और दूसरा है और सब क्या है नाम, तो ये आ सकते हैं, ये याद रखिएगा, ये मत समझिएगा कि ये फालतू, ये आते रहता है ये सब तीन चार साल में एक बार, तो ये सब याद रखिएगा आपको। ये और सिर्फ इसी के सारे ट्रिब्यूटरी को जानना है क्योंकि ये आपको बहुत स्पेशल रिवर है, ठीक है। अरुण हो गया, दू, दूध कोसी हो गया, भूत कोसी हो गया, तामा कोसी हो गया, तो ये सब नाम आप याद रखिएगा। The Sapt Kosi eventually flows into the Indian state of Bihar and meet the Ganga river. Ganga से कहाँ मिलती है? तो कुर्सेला कटिहार में। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको कैसे याद रखिएगा? तो ये ट्रिपल के हो गया कोसी वाला, आपको कुर्सेला भी के, कटिहार भी के और कोसी भी के। तो इस तरीके से आप अपने सारे अदर ऑप्शन को रूल आउट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको याद नहीं भी रहा तो ये तो याद रहेगा ना कि ट्रिपल ए के कुछ बोला गया था और ऑप्शन कुछ भी वहां पे दिया रहेगा वो तो ये दोनों नहीं रहेगा ना, ये या ये, अगर गलत वाला खोज रहा तो, तो वहां पे आप कॉमन सेंस से आ, हटा सकते हैं, ठीक है। Enters Bhimnagar, also known as Bhimnagar Paschim, in the Supaul district of Bihar. Nepal के बाद जो बिहार में आ रहा है तो किससे आ रहा है? तो ये सुपौल से आ रहा है। तो कोसी के आपको सारे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैंने एक जगह दे दिए जो एग्जाम रेलेवेंट है ऑब्वियसली, तो वो आप यहाँ पे कर लीजिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन बनते हैं, इसके अलग अलग फैक्ट्स आपको आते रहते हैं, ठीक है। अब आता है आ, इन इन द ईयर 2022 the place of Patna in the making of passport. आपको ये देखिए इसका भी ट्रिक है कि ये सब देखिए मैं हमेशा ट्रिक खोजते रहता हूँ क्योंकि काम आता है। 2022 लिखा हुआ, अब इसका आंसर इसी में छुपा हुआ था कि जो 2022 में आ रहा है वो इसी का मल्टीपल है। क्या है कि इंडिया का रैंक, इंडिया बोलो बिहार का रैंक क्या है, इलेवेंथ, इलेवन दूना बाईस होता है। तो इस तरीके से याद कर सकते हैं। अदरवाइज मान लीजिए मुझे बस एज ए इस टाइप के जो एकदम रॉ फैक्ट्स होते हैं उसको कैसे याद करेगा, अभी याद भी कर लीजिएगा, पंद्रह दिन बाद भूल जाइएगा, लेकिन फिर से एग्जाम में आएगा तो आपको लगेगा कि अच्छा नहीं नहीं कुछ ग्यारह का पहाड़ा बोला गया था और बाईस यहाँ दिख रहा है तो ग्यारह दूना बाईस होता है, कैसे, तो देखो ग्यारह दूना बाईस, समझ रहे हो ना, ग्यारह इंटू टू, ये वाला टू हो गया इज इक्वल टू जीरो, तो हटा दो बाईस, तो ये आपको पासपोर्ट वाला हमेशा याद रहेगा, ठीक है। ये सब इंफॉर्मेशन देखो बस आपको रटना ही पड़ेगा और रटने में मैं आपका थोड़ा हेल्प कर सकता हूँ और इस हेल्प से आपको चीज़ें हमेशा के लिए याद हो जाए, ठीक है। Which district of Bihar in December 2022 about सात अबाउट सात सौ बीस बोल रहा था मैं, अबाउट बहत्तर पीपल डाइड टू ड्रिंकिंग। देखो क्वेश्चन बहुत हाई चांस है कि ये वाला क्वेश्चन नहीं आएगा बिकॉज ये दिसंबर का बहुत बड़ा न्यूज़ था, इसीलिए इसको इंक्लूड किया गया। लेकिन जब आप पूरे बड़े स्पेल में देखते हो तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। बताइए कटिहार होगा नहीं। चलिए मैं आपको हिंट देता हूँ कि वेस्टर्न बिहार में है ये, ठीक है। अच्छा बताइए वेस्टर्न बिहार में कौन कौन सा जिला आएगा? आ, इसमें से आपको कोई जिला दिख रहा है क्या? आ, पटना वेस्टर्न में आएगा कि नहीं आएगा, सारण आएगा कि नहीं, सिवान आएगा कि नहीं? आंसर आपका सारण है वैसे, ठीक है। तो सारण में ऐसा हुआ था, ये आपको ऑब्वियसली क्वेश्चन नहीं आने वाला है कि बहत्तर पीपल डाइड, लेकिन हाँ आपको ये क्वेश्चन जानना ज़रूर होगा बिकॉज इन बिहार में आपको जो अल्कोहल है वो बैंड है, एंड स्टिल आपको वहाँ पे अगर बहत्तर लोग आ, का डेथ हो रहा है तो ये आपके मेंस का हिस्सा बन सकता है, आपके इंटरव्यू का हिस्सा बन सकता है, कभी भी आपसे ये पूछा जा सकता है, तो इसलिए आपको ये पता होना चाहिए। मान लीजिए बिहार में ये अल्कोहल बैन नहीं होता, ठीक है, तो शायद ये तब भी बहत्तर लोग मरे, ये बहुत बड़ा नंबर है, आ, लेकिन फिर भी शायद उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता, लेकिन सिंस अल्कोहल बैन है बिहार में इसलिए और भी बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन जाता है, ठीक है। When was the country's first ethanol plant, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे मैंने कोसी में लिखा था वेरी इंपॉर्टेंट, और फिर इसमें भी लिख रहा हूँ, ठीक है। आ, क्यों? क्योंकि कंट्रीज फर्स्ट है ये, तो कंट्रीज फर्स्ट तो ऐसे ही आपको इंपॉर्टेंट होता है, उस पर से वो अगर हमारे बिहार में हो तब तो ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए आपको ये आ, आ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताओ, थर्टी अप्रैल थर्टी। देखो अगेन मैं जो आंसर पहले आपको मैं आंसर बता दे रहा हूँ बिकॉज अगर आपको पता नहीं है तो फिर क्या कैसे ही याद करोगे। अब देखो इसको ट्रिक है, अब ये जो ट्रिक है ये ऐसा नहीं कि लॉजिकल ट्रिक है, इसमें बहुत लॉजिकल लूप होल्स हैं, लेकिन अगर हमें याद करना है तो कैसे याद करें। तो जब आप देखो अगर बिहार में क्या बोलते हैं उसको, खेत का अगर कटाई होना है, खेत का नहीं मतलब धान का या इसका, यहाँ तो मेज़ की बातें हो रही है क्योंकि बिहार में मेज़ से बनने वाला है ये, तो वो अराउंड अप्रैल ही कटता है। अब वो कट जाएगा तभी तो ये प्लांट में जाएगा, मतलब कि एथेनॉल प्लांट में। तो अगर मान लो ऑप्शन यहाँ दिया रहता जनवरी या आपको अक्टूबर या आपको जुलाई, तो उसको हम लोग रूल आउट कर सकते थे कि नहीं कर सकते थे कि हाँ ये चीज़ तो तभी आएगा ना जब वो आपको पूरा उग जाएगा और फिर उसके बाद वो प्लांट में जाएगा। अब वो उगेगा ही उस समय आपको अप्रैल के एंड में, तो हो सके आपको इसीलिए उस समय इसका उद्घाटन किया गया हो, ठीक है। तो ये याद रखने का तरीका है, इस पर लॉजिक मत खोजिएगा, ठीक है। तो इसीलिए अपना आंसर है तीस अप्रैल दो हज़ार, तो आंसर है तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस। अब देखो क्योंकि इंडिया का फर्स्ट है, देखिए I hope आप अप्रिशिएट करिएगा कि मैं आपके लिए सारे फैक्ट्स, सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एक जगह करके ले आता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। सिर्फ मैं खाली one two one two one two one two one two नहीं करवा रहा हूँ, आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चन के बारे में सब कुछ पता हो जाए, ये भी आप जानिएगा, ठीक है। पहला कि ये डेट तो हमने देख ही लिया। दूसरा ये कहाँ पे हुआ है, तो पूर्णिया में हुआ है। ये दूसरा कौन सा इस कंपनी का नाम है, तो Eastern India Biofuels Private Limited, ये हो गया। ये छोड़ दीजिए, एक सौ पाँच नहीं आना चाहिए। फिर ये तीसरा क्या इंपॉर्टेंट है, ये आपको है बिहार का जो इथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी है, ये क्या है आपको आया था लगभग दो हज़ार इक्कीस में। आ, फिर आपको it is the country's first grain based, first याद रखिएगा, और ग्रेन बेस्ड। पहले क्या होता था कि आ, आपको वेस्ट प्रोडक्ट से हम लोग बना रहे थे, अब यहाँ पर ग्रेन बेस्ड आ गया, ठीक है। जिसके शुरू में बहुत ऑब्जेक्शन हुआ था कि हमारे देश में ग्रेन का आ, आ, मतलब आ, इतने गरीब लोग हैं और ग्रेन से हम लोग अगर फ्यूल बनाने लगे तो ये इवेंचुअली वेस्टेज होगा। लेकिन आ, अगर बाद में लोग समझे इवेंचुअली और इस पर फैसला लिया गया कि नहीं, आ, ग्रेन बेस जब हम बनाते हैं तो ये इंश्योर रखते हैं कि ये इस तरीके से चले कि वेस्टेज कम हो, ठीक है। फिर गणेशपुर परोरा, ये क्या, ये इतना नहीं आएगा कि पूर्णिया में कहाँ, लेकिन ये मैंने बस इसलिए दिया क्योंकि लास्ट दो तीन साल से क्या हो रहा है कि आपको एक आ, मुझे लगता है दो साल पहले आया था कि दरभंगा में कौन से जगह पे सोलर पैनल लगा हुआ है। फिर एक, उसके अगले बार आया था कि बिहार में सबसे अंतिम रेलवे स्टेशन कौन है, तो कुछ बड़ा स्पेसिफिक पूछने लगा और मुझे लगा ये सिंस इंडिया का है तो इसका स्पेसिफिक वाला तो कम से कम हमें जानना ही चाहिए, और का स्पेसिफिक हम लोग जाने ना जाओ, तो इसीलिए गणेशपुर परोरा ये याद रखिएगा। फिर आपको ये किससे हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट बात कि बिहार जो है basically Seemanchal, Purnia, Katihar, Araria and Kishanganj district known as the Seemanchal region account for the eighty percent of the total maize produced of the Bihar. मतलब आपको बिहार का सारा मेज जो है लगभग वहीं पे हो रहा है, ऑब्वियसली सारा मतलब नहीं, एट्टी परसेंट, ठीक है। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आप रख लीजिएगा बिकॉज ये इंडिया का फर्स्ट है, ये ज़रूर आ सकता है क्वेश्चन, इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन हमेशा आ सकता है, ठीक है।
Where was the multipurpose Prakash Punj tourist centre inaugurated? Answer आपको है पटना सिटी, uh, तो ये पटना सिटी आंसर है। देखिए ये सब क्योंकि अगेन वही वाली बात है कि बिहार के लिए सिखिज्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए सिखिज्म से रिलेटेड जो भी नया इंफॉर्मेशन आता है उसके बारे में हमें पता होना चाहिए, ठीक है। फिर आता है under which scheme it was announced to give पच्चीस हज़ार to the girl student who graduated in Bihar. तो बताइए, ये तो आप लोग पढ़े होंगे अभी तक, बिहार वैसे भी आपको फीमेल एम्पावरमेंट, फीमेल आपको girl child education, girl child health, इसके लिए अलग अलग प्रोग्राम लाई हुई है जो कि बेसिकली लड़कियों का उत्थान हो, वो पीछे डेवलपमेंट में ना छूट जाए, इस बात का ध्यान रखा जा रहा है। तो आंसर क्या होगा देखते हैं, चलो। अनाउंस्ड पच्चीस हज़ार to the girl student who pass graduation पे हम लोग को ध्यान देना है। CM women graduate incentive scheme, हाँ हो तो सकता है। सीएम इंसेंटिव से नहीं, तो ये बहुत जनरल है तो इसको हम लोग काट सकते हैं। इंसेंटिव फॉर what, ये हमको नहीं बताया गया यहाँ पर, ठीक है। सीएम ग्रेजुएट प्रमोशन स्कीम, हाँ ये भी हो सकता है। फिर CM girl child graduate incentive scheme, तो देखो अब यहाँ पे इसमें और इसमें कोई अंतर नहीं है ना, बस अंतर क्या है, यहाँ वुमेन लिखा हुआ है, यहाँ गर्ल लिखा हुआ है। अब अगेन इसका कोई लॉजिक नहीं है, लेकिन हमको अगर ऑप्शन रूल आउट करना तो हम कैसे करेंगे? आपको क्या लगता है कि गर्ल को पहले ग्रेजुएशन करवाएगा कि वुमेन को करवाएगा? कि ऑब्वियसली आपको समझ रहे गर्ल एंड वुमेन में मतलब बहुत बहुत कम अंतर है, लेकिन मैं आपको आइडिया देना चाह रहा हूँ कि अगर ऑप्शन आपको कॉमन सेंस से रूल आउट करना है, आप फंसे हुए हो, आपने दो ऑप्शन काट दिया है, अब आपको स्मार्ट गेस करना है, तो फिर यही सब चीज़ें काम आती हैं कि आ, पढ़ाई कर रही है तो उस लड़की को अभी हम लोग फीमेल को अभी भी हम गर्ल ही बोले तो ज़्यादा सही होगा, ठीक है। तो ये इसीलिए मैं इसको आंसर चुन सकता हूँ अगर मुझे स्मार्ट गेस करना हो तो, ठीक है। तो आंसर अपना है डी, CM girl child graduate incentive scheme. इसमें पच्चीस हज़ार दिया जाएगा आपको ग्रेजुएशन करने पे। आपको ये हिंदी में उसका नाम है मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना। ये कब से आरंभ हुआ है? अट्ठारह से आरंभ हुआ है। आ, लाभ में क्या है? बालिका के स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण करने पर पच्चीस हजार रुपये का प्रोत्साहन धनराशि दी जाएगी। किस आ, एजेंसी से है ये? तो शिक्षा विभाग, ये याद रखिएगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन वहाँ पे फाइनेंस भी दे सकता है और आपको लगेगा कि यार फाइनेंस में क्यों चुनूंगा, लेकिन उस एग्जामिनेशन के प्रेशर में आदमी को क्या लगता है कि नहीं पैसा दे रहा है तो हो सके फाइनेंस वाला ही सही हो, ठीक है, या हो सके आपको वो दे दे, आपको वुमेन डिपार्टमेंट को इस टाइप का दे दे। तो इसीलिए ये सब थोड़ा क्लियर होना चाहिए, नहीं तो ये सब बहुत ईजी क्वेश्चन है जो आराम से गलत हो जाएंगे। और आवेदन का पत्र ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं, ये हटाओ, ठीक है।
अब ये थोड़ा मैंने आपके अगेन, मैं देखिए मैं आपके लिए हर चीज़ कलेक्ट करके ला रहा हूँ, प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, क्योंकि मैं अप्रिशिएट करूँगा कि आप भी इस चीज़ में कंट्रीब्यूट करें, ठीक है। पहला, Bihar state women empowerment policy कब आया है? तो 2015 में आया है, ठीक है। मैं इसके डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ because ये बहुत बड़ा हो जाएगा, और ये सब पे भी मैं बस एक लाइन लिख दिया हूँ कि आपको बेसिक चीज़ पता रहा है, ठीक है। अब जैसे वो जो हमारा पुराना अभी हमने क्वेश्चन में किया, उस स्कीम में सिर्फ रेसिडेंट ऑफ बिहार के लड़कियों के लिए लागू होगा, फिर आपको और ऐसे बहुत सारे कंडीशंस है, तो मैं अभी उसमें नहीं घुस रहा हूँ, वो जब स्कीम वाले क्वेश्चन करेंगे तो उसको हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। आ, मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, ठीक है, इसमें क्या है, इंसेंटिव ऑफ दस हज़ार for girl securing first division in matric, ठीक है। अब यहाँ देखो ये वर्ड ही तुमको नहीं डिक्लेयर कर रहा है कि हम लोग प्रोत्साहित कर रहे हैं अभी इस चीज़ के लिए कि तुम ऊपर से बालिका, ठीक है, कि ये तो एकदम छोटी कोई लड़की के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना, मतलब अब जनरली देखा गया अपने साइड में, बिहार साइड में, कि अरे लड़की को हम पढ़ाना तो चाहते हैं लेकिन मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि हम इनको यूनिफॉर्म खरीद पाए, तो ये वाला स्कीम आपको काम आ गया, ठीक है। मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना has been started with view to attract girls and their guardians, देख लो एग्जैक्टली वही वाली बात है। तो व्हाट्स द स्कूल, मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना, ये एविडेंट है आपको क्या हो रहा है। जननी बाल सुरक्षा योजना, जननी जो जनती है, बाल मतलब कि कहीं ना कहीं मदर हेल्थ के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। Health protection and provided to the pregnant women and nursing mothers through trained health workers of Asha and Mamta, ठीक है। तो ये मैंने इसलिए दिया क्योंकि इसके अराउंड आप कंफ्यूज सकते हैं कि कौन कौन सा फीमेल को लेके आपको गवर्नमेंट स्कीम चल रहा है, और भी है लेकिन ये जो मेन मेन था वो मैंने आपको दे दिया कि आपको बेसिक आइडिया कम से कम होना चाहिए, ठीक है। इन द फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस तेईस पच्चीस crore working days have been received so far under M G NREGA, which is the highest in the history of the history so far. ये याद रखिएगा, पहले तो यही डेटा। और फिर the Bihar government had demanded how many crores, Bihar government आपको देखो ये जनरली आपको नहीं आएगा तो इस क्वेश्चन को हम बोलेंगे कि स्किप ही करते हैं, बिकॉज ये आपको नंबर ऑफ वर्किंग डेज कितना डिमांड किया बिहार, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसको मत रटिएगा, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है इसका एक्सप्लेनेशन कि एमजी नरेगा आपको आ, का बेसिक काम क्या है, क्योंकि हमें लगता है कि हमें सब कुछ पता है। देखो हम मैं आपको बता देता हूँ तुरंत तुरंत आपको 2005 में स्टार्ट हुआ है, इसके मैंने चारों फंक्शन को कैटेगराइज कर दिया है। कैसे? Providing livelihood security to rural household, मतलब कि शहर में लागू होगा ये नहीं। By guaranteeing at least hundred days, क्या सिर्फ सौ दिन के लिए? नहीं, क्योंकि एटलीस्ट दिया हुआ है, ये 120 दिन के लिए अगर काम मिलेगा तो उसको वो भी मिल सकता है, मिलता नहीं है प्रैक्टिकली, लेकिन जो थियोरेटिकली बात, बात है वो बता रहा हूँ, ठीक है।
फिर आपको एवरी रूरल हाउस होल्ड, हाँ एवरी वर्ड जनरली क्या बोला जाता है जब भी आए आपको क्वेश्चन में, नहीं नहीं वैसे क्वेश्चन से बचा करिए जिसमें आपको कुछ सुपरलेटिव आइडिया दिया जा रहा है, यहाँ तो दिया हुआ है और तब भी सही है, इसीलिए मैंने तोड़ के लाया हूँ। फिर ये कोई भी काम कर सकते हैं आप, नहीं आपको अनस्किल्ड होना पड़ेगा और ये मैनुअल वर्क होगा। तो ये देखिए चार एस्पेक्ट है एमजी नरेगा के जो कि आपको एकदम पता होना चाहिए, एकदम पिन पॉइंट क्रिस्टल क्लियर होके। अदरवाइज इसमें से आपको दे देगा, आपको लगेगा कि अरे ये स्कीम के बारे में तो मैं कितने साल से सुन रहा था और फिर भी आंसर गलत करके आ गया, ठीक है। तो अब मिनिमम वेज क्या है, ये आपको हर स्टेट में अलग अलग वेरी कर सकता है। ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, तो रूरल डेवलपमेंट के अंदर आता है। ग्राम पंचायत भी इसमें रोल प्ले करते हैं, हाँ क्यों कैसे, तो प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन के थ्रू इनमें इनका रोल होता है। तो आई होप एकदम बेसिक इन्फॉर्मेशन है आपको, इसके अंदर डेटा वेटा के अंदर मैं नहीं जा रहा हूँ, जैसा कि हमारा क्वेश्चन था वो अननेसेसरी, वो उतना डेटा नहीं आएगा। द वर्क ऑफ, ये भी इंपॉर्टेंट है, Kajra solar power plant has started from December 2022, is it it is how much megawatt in the capacity, बताइए। uh, अच्छा चलो इसमें ऑप्शन मैं अभी सोच रहा था कि आपको ऐसे ट्रिक से आपको निकालूं, लेकिन इसके ऑप्शन इतने क्लोज दिए हुए हैं कि uh, जैसे मान लो, अगर मान लो यहाँ पे 200 के बदले 600 दिया होता और 100 के बदले 20 दिया होता, तो आप गेस कर सकते थे कि नहीं कि हमको सोलर प्लांट अगर हम लिख रहे हैं तो चांसेस तो हाई है ना कि कम से कम 600 800 वाला नहीं हो, वो अराउंड हमेशा 150 200 250 वाला ही होगा। इसीलिए मैंने बोला कि इसका ऑप्शन बहुत क्लोज क्लोज दिया हुआ है, इसीलिए इसको थोड़ा रूल आउट करना टफ हो जाएगा। अदरवाइज मतलब इस तरीके से भी रूल आउट कर सकते थे अगर ऑप्शन ऐसा दिया रहता 600 800 250 50, तो ये सारे रेडिकुलस आपको ऑप्शन हो जाते और फिर आपको इस तरीके से इसको हम लोग काट सकते थे। क्यों? क्योंकि सोलर के बारे में बात हो रहा है तो हमारा आंसर आपको यहाँ पे 250 वाला है। ये तो अब क्योंकि इसके ऑप्शन इतने क्लोज थे कि इसमें रूल आउट करना नहीं बनता है, इसमें आपको पता ही होना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो इसमें भी इंपॉर्टेंट फंक्शन, इस प्लांट को ये तो हो गया 250, ये आपको ब्रेडा क्या है ये पता होना चाहिए। तो Bihar renewable energy development agency has been established to promote development of the schemes on non conventional energy, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। It has been nominated as the nodal agency to carry out the remote village electrification. State government provides plan fund to BREDA, यहाँ लिखा रहेगा कि इंडिया प्रोवाइड, तो आप वहाँ पे टिक मार दीजिएगा, जबकि यहाँ पे आपको स्टेट फंड कर रहा है। अच्छा ये ये है कहाँ पे आपको अच्छा, तो लखीसराय, ठीक है, ये भी मुझे एक्सप्लेनेशन यहाँ पे लिख देना चाहिए था, लखी।
राय, ठीक है। तो ये आप जानिए क्योंकि ऑप्शन में कल को कैसे भी क्वेश्चन दे सकता है। अकॉर्डिंग टू सीपीसीबी, अच्छा ये हमने किया था सीपीसीबी, बताइए आप लोग, <laughs> आप देखते हैं आप लोगों को कितने में से कितने को याद है सीपीसीबी का, बताइए तो जरा एक्ट कौन सा था जिसके थ्रू वो बना था। अब कितने लोगों ने कॉपी में लिखा है तो वो ढट ढट ऑप्शन पलट के कमेंट करिए, और जिन्होंने नहीं लिखा अपने माथा पे ठेपा मारिए कि यार सही में लिख लेना चाहिए था। All five of the country's top five most polluted cities are, ये कितनी मतलब अजीब सी बात है यार, मतलब बहुत गंदा लगता है ये चीज़ देख के मुझे कि फाइव मोस्ट पॉलिसिटी, कहाँ के पहले इंडिया वाला वर्ड खोज रहा हूँ मैं, कंट्रीज, कंट्री का बात हो रहा है यार, तो आप, आप सोचिए क्या मतलब ये बहुत दुख होता है इस चीज़ को देख के कि कंट्री के टॉप फाइव पोल्यूटेड सिटी हमारे स्टेट में, मतलब हमारे स्टेट में इंडस्ट्री की कमी है एंड स्टिल हम लोग क्या कर रहे हैं कि इतना ज़्यादा पॉल्यूशन वहाँ पे हो जा रहा है। ऑब्वियसली ट्रांसपोर्टेशन उसका one of the basic reason है, लेकिन कुछ और तो ऐसा हो रहा है वहाँ पे जिसका ध्यान नहीं दिया जा रहा और इस चीज़ पे हमको देखना चाहिए एज अ नागरिक भी, मतलब एज ए स्टेट के, मतलब हम लोग एज ए बिहारी, मतलब मैं भी ऑब्वियसली बिहार से ही हूँ, और गवर्नमेंट एज ए एडमिनिस्ट्रेशन भी, कि जब वहाँ पे फैक्ट्रीज़ की कमी है, इसीलिए तो बिहार आपको नोटोरियस है, इनफेमस है कि वहाँ पे ऑक्यूपेशन नहीं मिलता है, लोग माइग्रेट करते हैं और इवेंचुअली वहाँ पे आ, लोगों को अपना घर छोड़ के जाना पड़ता है, एंड स्टिल हम इतना पॉल्यूशन कर दे रहे हैं, ये कैसे हो रहा है यार। चलो जो भी है, आ, तो बताओ इसमें top five most polluted cities में आ, पहले टॉप कौन है, तो अपना पूर्णिया भाई साहब है। अब देखते हैं कि पूर्णिया भाई साहब के बाद कौन कौन आते हैं वो भी देख लेते हैं। तो five of the top most polluted city in the country are from Bihar, Purnia. ये ए क्यू आई याद मत करना, आ, इतना नहीं आएगा डिटेल, लेकिन हाँ कौन जगह है ये आ सकता है, ठीक है। दूसरा कौन है ये भी पूछ सकता है, बहुत तेज हो गए हैं आजकल बीपीएससी वाले लोग कि पहला तो सबको पता होगा और दूसरा किसी को नहीं पता होगा, तो दूसरा बताओ, तो दूसरा ये है, और ये रैंकिंग आप देख सकते हैं मैंने दे दिया है, दूसरा से नीचे नहीं जाएगा तो वो अननेसेसरी होगा, वहाँ मत जाओ। Where was the Bihar craft fair organise from उनतीस दिसंबर टू चार जनवरी, कौन सा रह सकते कोई आ, चलो इसको भी हम लोग कोशिश करते हैं कि क्या इस पर हम लोग हिट एंड ट्रायल कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन अगर एग्जाम में आते हैं और हमने नहीं पढ़ा हुआ है तो फिर इसको कैसे अप्रोच करें। अब देखो बिहार क्राफ्ट फेयर अगर हम बोल रहे हैं तो गुड चांस है, देखो गुड, ये लॉजिकल नहीं है, ये गुड चांस वाली बात बोल रहा हूँ कि बिहार में अगर कोई फेयर होगा तो उसका नाम बिहार होगा, चांसेस नहीं है। उसका कुछ नाम इस टाइप से होगा कि आ, मधुबनी कला ये, या शिल्प कला फेयर, या वो महिला फेयर, मतलब समझ लो ना, बिहार में बिहार का ही नाम यूज नहीं होगा ना। तो हम इतना गेस कर सकते हैं कि यहाँ तो ऑप्शन सारे बिहार के बाहर दे दिए ना आपको, एग्जामिनेशन में पक्का वहाँ पटना भी दिया रहेगा और शायद एक आपको दरभंगा भी दिया रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए ये एक सोचो, ये लॉजिकल नहीं, ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो, हो सके सही में वैसा हो जिसको मैं मना कर रहा हूँ, लेकिन अगर हमें ऐसा क्वेश्चन आ जाए जहां पे हम फंसते हैं तो ये सोच डाल सकते हैं, ठीक है। अब देखो मुंबई, आपको लगता है कि मुंबई में फेयर होगा? अब ये बहुत सा क्यों नहीं हो सकता भाई, एकदम हो सकता है, लेकिन आपको नहीं लगता उससे पहले हम दिल्ली को चुनेंगे, क्योंकि जनरली यहाँ पे ये चीज़ ज़्यादा होते रहता है, तो हाँ इसलिए हम कह सकते हैं कि दिल्ली हो सकता है। चलो ठीक है, ये हमारा, हम मुंबई को आउट ऑफ नोवेयर इसको अभी हम लोग काट देते हैं, दिल्ली को होप में रखते हैं। भोपाल में ये हो सकता है, एकदम होने को हो सकता है, लेकिन अगर ऑप्शन में दिल्ली दिया हुआ है, भोपाल दिया हुआ है, तो फिर हम दिल्ली और भोपाल में भोपाल को काट सकते हैं कि नहीं काट सकते? एकदम काट सकते हैं, ठीक है। ये देखो सोचने का तरीका है, मैं आंसर जो दे रहा हूँ ये एकदम गलत हो सकता है, कल को ये दिल्ली में नहीं होगा भोपाल ही में हो सकता है, लेकिन हम जितना लॉजिकली आगे बढ़ पाए उस हिसाब से हम बता रहे हैं कि क्या क्या आंसर हो सकता है। अब बचता है दिल्ली और चेन्नई। अब अगर मुझे चेन्नई और दिल्ली में चुनना हो तो मैं दिल्ली को चुनूंगा, ऑल्दो आंसर आपका यहाँ पे चेन्नई है, लेकिन चेन्नई भी क्यों आपको एकदम गलत ऑप्शन नहीं है, इसको सोच के देखिए कि आपने हाल फिलहाल में भी देखा होगा कि चेन्नई से आपको वो हुआ था, आपको लेबर का एक क्या बोलते हैं उसको, जो वीडियो क्लिप चला देते हैं कि उनके साथ गलत किया जा रहा है लेबर, बिहारी लेबर के साथ, ये वाला एक आपको डिस्प्यूट आया था, ठीक है। तो उसको अगर हम लोग बेसिक ले तो हम ये कह सकते हैं ना कि हाँ शायद वहाँ पे बहुत लेबर इंडिया के जाते हैं तो वहाँ पे प्रमोशन के लिए ये काम किया गया हो, लेकिन फिर भी जैसा कि मैंने बोला अगर मुझे इन दोनों में चुनना होता तो मैं दिल्ली चुनता, लेकिन आंसर आपको चेन्नई है। तब भी मैंने आपको ये वाला आंसर क्यों बताया जबकि मेरा आंसर दिल्ली गलत आ रहा, क्योंकि मैं आपको सोच दे रहा हूँ। इस सोच से मेरा आज ये आंसर गलत हो गया, लेकिन कल को इसी सोच से मेरा शायद दो क्वेश्चन सही भी हो। तो ये सोच अगर आपके पास रहेगा तो आप अपना दस में से चार पांच क्वेश्चन को सही कर सकते हो, ठीक है। तो चलो देखते हैं कि ये कब हुआ था, कहाँ हुआ था, मतलब कहाँ तो हमारा पता चल ही गया है। अच्छा, इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो बेसिकली देखो ये आपको क्योंकि इसलिए मैंने इन्फॉर्मेशन नहीं डाला होगा कि आ, ये इसमें कुछ बताने वाला है नहीं। इन बिहार का जो बेसिकली जितना भी इम्पोर्टेंट हस्तकला है, आपको जितना भी आपको आके आर्किटेक्चर बोल रहा हूँ, हैंडीक्राफ्ट है, ये सब चीज़ को हम लोग अगर प्रमोट नहीं करेंगे तो इवेंचुअली जो हम हमेशा ये इंश्योर करते रहते हैं कि हमारा लोकल डिस्ट्रिक्ट का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट वाली सब बात करते रहते हैं, ये इवेंचुअली आगे बिक नहीं पाएगा। जो हैंडीक्राफ्ट है वो इवेंचुअली पैसे की पॉसिटी के कारण कभी ना कभी इवेंचुअली वो स्किल खो ही जाएगा। लेकिन अगर हम दूसरे स्टेट में जाके इस चीज़ का फेयर में जाके हम अपना प्रमोशन करते हैं तो एक तो हमारे राज्य का इवेंचुअली प्रमोशन होता है, साथ में ये एक आपको हमारे हैंडीक्राफ्ट को बचाने का मौका देता है, बिकॉज अगर उनको इकोनॉमिकली बेनिफिट मिलेगा तभी तो वो स्किल को कैरी ऑन करेंगे, अदरवाइज वो स्किल हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए जनरली ये दूसरे जगह पे किया जाता है, ये मैं आपको बताना चाह रहा था, ठीक है।
अब आते हैं Bihar place in punishing cyber. देखो अगेन ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्वेश्चन कि आपको ये किया जाए। आ, वैसे आंसर आपका फोर्थ है, तो इसको मैंने आ, देखो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है यार, ये उस समय के लिए इंपॉर्टेंट था दिसंबर के लिए, लेकिन जब आप पिछले आठ महीने में देखोगे तो ये क्वेश्चन आने का चांसेस कम है, ठीक है। जैसे आपको जामतारा का आपको नाम सुना होगा, ये तो इस पर टीवी सीरीज भी बन चुकी है। आपको बिहार में नवादा ये आ सकता है, ये जो मैं बोल रहा हूँ ये जान लो कि आपको बिहार में साइबर क्राइम के लिए कौन सा जिला है जो काफ़ी इनफेमस होते जा रहा है, मतलब नोटोरियस होते जा रहा है, बदनाम होते जा रहा है, तो वो है नवादा, जहाँ से ये काफ़ी प्रैंक कॉल, आपको फेक कॉल्स, ये मनी को इधर से उधर आपको फ्रॉडगिरी करके ट्रांसफ़र करने वाले चीज़ वहाँ से बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं था। In the second supplementary budget passed in the legislature in 2022, the maximum amount was allocated for Patna metro. देखो हाँ, ये ये एक ऐसा क्वेश्चन जिसको मैं ना ये बोल सकता हूँ कि इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि Patna metro is any day a very important question for BPSC examination. उसके कोई भी अलग अलग फीचर्स हो, कहाँ बन रहा है, उसका रूट कितना है, कब से चालू होगा, कौन सी आपको कंपनी काम कर रही है, तो ये कुछ भी उससे क्वेश्चन आ सकता है। इसीलिए इस क्वेश्चन को मैं बोलूँगा कि हाँ ज़रूर एक बार देख लीजिए कि आंसर वैसे आपका 559 है, तो इस एंगल से पटना मेट्रो इसमें जुटा हुआ है, इसीलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज लॉन्ग टर्म के स्कोप में देखिएगा तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। पटना हाई कोर्ट, ये अगेन मुझे नहीं पता अभी तक मैं कितने क्वेश्चन में लिख चुका हूँ, मुझे लगता है तीन या चार में लिख चुका हूँ। This is again one of the most important question, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको जानना है एकदम कि Patna high court chief justice Sanjay Karol, obviously पुराना है, एंड सीनियर जज जो कि इसमें से होंगे कोई, have been appointed as जजेस इन द सुप्रीम कोर्ट. तो आंसर आपको है ये। तो ये देखिए, क्योंकि बिहार के चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट में गए तो ये आ सकता हो, ऐसा भी नहीं कि ये बहुत ज़्यादा पुराना है कि दो साल ढाई साल पुराना न्यूज़ है तो नहीं आएगा। सिंस ये मुश्किल से आठ नौ महीने पुराना रहेगा तो ये क्वेश्चन बनता है। मतलब ऐसा नहीं कि मैं इसको बहुत ज़्यादा बोलूँगा कि आए, आएगा ही, लेकिन ये ऐसा क्वेश्चन जो कि हमें पढ़ के जाना चाहिए, ठीक है। अब इससे क्वेश्चन एक निकल के आता है कि हाई कोर्ट कब बना है आपको बिहार का, ठीक है। तो बना है 1916 में। अब ये फैक्ट तो हमें पता होना ही चाहिए, लेकिन उसके साथ ये दो फैक्ट जो कि बहुत कम लोग पढ़ के जाते हैं वो मैं आपके लिए चुन के लाया हूँ, वो पता होना चाहिए। First chief justice of Patna high court है सर एडवर्ड, इतना ही याद रखो, पूरा नाम क्यों याद रखोगे, सर एडवर्ड मायनार्ड, ठीक है। तो इतना याद ही नहीं रहेगा तो फा, फायदा क्या। फर्स्ट इंडियन, ये तो कोई करता ही नहीं है, पंडित लक्ष्मीकांत झा, ठीक है। तो ये याद रखिए, तीन इंफॉर्मेशन हो गया। 1916 पहला कौन? एडवर्ड माइनार्ड, फिर दूसरा लक्ष्मीकांत, दूसरा मतलब नहीं पहला इंडियन, दूसरा मतलब इस यहाँ पे दूसरा, ये मत कर देना कि दूसरे वो थे, ठीक है। वो the first Indian chief justice. तो ये तीन इंफॉर्मेशन ज़रूर रखिएगा, ये कभी भी आ सकता है। बिहार आपको बंगाल से अलग कब हुआ था ये बताइए आप लोग, ये क्वेश्चन बहुत आता है, कमेंट करिए, आपको देखते कितने लोग को पता है। अगर यहाँ पे आप लोग गलती किए ना तो पहले तो ऐसे माथा पीटना और उसके बाद उसको जाकर रिवीजन करना, क्योंकि ये क्वेश्चन आता है और ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। ये वही चीज़, अच्छा ये हाँ ये भी मैंने अच्छा ही बात दे दिया कि अभी कौन से चीफ जस्टिस। अब देखो प्रॉब्लम ये है कि पता चले अब 20 दिन पहले अब क्या चेंज ही होगा। तो आ, ये कौन है? के विनोद चंद्रन अभी चीफ जस्टिस ऑफ पटना, ये आ सकता है, देखिएगा, ठीक है। आता है according to the decision of Bihar cabinet which authority has been decided to be formed its chair. अच्छा ये समझ गया मैं आंसर क्या होगा, बताओ। ये अथॉरिटी है जिसके जो चेयरमैन होंगे वो होंगे आपको सीएम, और डेप्यूटी जो चेयर जो चेयरमैन है वो, वो आपको मतलब जो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है वो है डेप्यूटी चेयरमैन। तो बताओ इसमें आ, कौन सा ये अथॉरिटी है, क्योंकि ये नया नया हुआ है और बिहार इस चीज़ को लेके थोड़ा काम कर रहा है, तो बताओ वैसा कौन सा फेमस चीज़ होगा। <laughs> अच्छा मैं मुझे अभी हंसी इस बात पे आई है क्योंकि जिस जैसे जनरली देखा गया है कि हमारे साइड से जो लोग आते हैं वो र और श में काफ़ी थोड़ा दिक्कत होता है। तो मैं अभी <laughs> कितनी बार रॉ वाला चीज़ गलत बोल गया होगा मुझे खुद पता नहीं होगा, लेकिन जो बच्चे बाहर के होंगे वो जब मेरा वीडियो देखेंगे बोलेंगे अरे ये क्या रॉ को रॉ रॉ को रॉ करते रहता है। एनीवे बस दिमाग में एक बात आ गया इसलिए बोल दिया मैंने। आंसर आपका स्पोर्ट्स अथॉरिटी, ठीक है। आपको इसके चेयरमैन है हमारे सीएम, और मतलब अभी के सीएम नहीं, जब भी कोई भी सीएम आएगा, और आपको डेप्यूटी चेयरमैन आएंगे एग्जीक्यूटिव, मतलब बेसिकली यही आपको काम धाम करेंगे, आपको ये बात हो रही है, ठीक है। When has it been announced that the multi-modal transport hub will be, अब देखो प्रॉब्लम इसमें क्या है ना कि ये वाला मुझे जो अभी लगता है आ, ये ऑलरेडी 2024 हो चुका है डिले होने के कारण, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इसीलिए अब इसको हटा ही दो क्योंकि ये ऑलरेडी डिले हो चुका है, तो इसका कोई मतलब नहीं। Where was the seventeenth international, ये देखो ये क्वेश्चन आ सकता है सब, मतलब ये क्वेश्चन इसलिए भी इंपॉर्टेंट है ऑब्वियसली because ये बिहार में सेवनटीन इंटरनेशनल। अच्छा ये बताओ होता क्या है त्रिपिटक, त्रिपिटका, I don't know मैं सही प्रोनाउंस करता हूँ कि नहीं करता हूँ, लेकिन मैं इसको ऐसे ही प्रोनाउंस करते आया हूँ। तो मतलब ये अच्छा ये बताओ ये बुद्धिस्ट है कि जैन का, ये क्योंकि क्वेश्चन आते हैं एकदम सिंपल सिंपल वाले, तो पहला तो आंसर हो गया ये बुद्धिस्ट है। अब मान लो मैं बोल देता हूँ सुत्त पिटका है, विनय पिटका है, तो तीसरा बताओ आप कमेंट करो, मैं आपको हिंट दे दे रहा हूँ, ए से स्टार्ट होता है वो, ठीक है, इससे ज़्यादा मैं हिंट नहीं दूँगा। और ये होता क्या है, ये समझो क्या है कि रूल्स होते हैं बुद्धिज्म के लिए कि हमें कैसे रहना है, कैसे काम करना है, हमारे आपको और क्या चीज़ मतलब श्लोक बोलना गलत होगा, आ, हमारे हमारे डिक्टेट्स क्या हैं, तो ये सब चीज़ यहाँ पे कवर किए गए हैं, ठीक है, इसमें। और इसका फुल फॉर्म भी कभी कभी आ सकता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है थ्री बास्केट, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। आप बताओ इसमें कहाँ पे हुआ ये, तो देखो मैंने आपसे ये क्वेश्चन ऐसे ही नहीं पूछा है, ये क्वेश्चन मतलब शुरू में ही जो इतना एक्सप्लेनेशन देने लगा वो बाद में भी तो दे सकता था मैं, इसलिए पूछा है क्योंकि इसमें आपको आंसर छुपा है। अगर आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया तो अब आप आंसर बता सकते कि अरे जब बुद्धिज्म की बात हो रही है तो ऑब्वियसली गया होगा वो, क्योंकि महाबोधि गया टेम्पल है वहाँ पे। तो जब ये हो रहा है कोई आपको कॉन्फ्रेंस तो आपको नहीं लगता कि ये चीज़ वहीं पे होगा? आप बोल सकते हो, एकदम बोल सकते हो कि ज़रूरी क्या है सर, ये पटना में भी तो हो ही सकता है, एकदम हो सकता है, लेकिन गिवन अ चॉइस अगर हमको पटना और गया में चुनना हो तो आप किस में चुनिए, ठीक है। तो आंसर अपना महाबोधि टेम्पल गया ही होगा। अच्छा, क्या ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज है क्या? तो मुझे तो लगता है कि है, आप बताइए, है, ठीक है। अच्छा, ये भी ये भी आपको पता होना चाहिए कि इस चीज़ का उद्घाटन कि, किसने किया था। तो यहाँ पे बहुत हाई चांस है कि आप सीएम नीतीश कुमार दिया जाएगा ऑप्शन में, हो सके पीएम नरेंद्र मोदी जी भी दिया जाएगा ऑप्शन में, और आपको यहाँ पे आंसर है रामनाथ कोविंद जी का, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा। और inaugurated seventeenth international Tripitaka chanting ceremony, a Buddhist ritual at the Mahabodhi Mahavihara UNESCO world heritage, जो हमने अभी बात किया, ठीक है। Where was the northern wood, ये इम्पोर्टेंट तो नहीं है वैसे, आंसर इसका आपको पटना है, गांधी मैदान पटना। देखो ये इनफैक्ट, अच्छा चलो ये चीज़ आया उस समय, देखो कोई एक और बिहार आपको क्राफ्ट वाला क्वेश्चन था ना, देखो अब ये पटना में हो रहा था, देखो इसका कुछ कुछ नाम रख दिया, ये नहीं लिखा कि बिहार क्राफ्ट, तो मैं यही चीज़ आपको बताना चाह रहा था, ठीक है। आंसर इसका ये है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये इतना इंपॉर्टेंट होगा, ये दिसंबर के लिए इंपॉर्टेंट था, अब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। According to the information by the uh, Minister of State for Chemical and Fertilizer in the Rajya Sabha in December 2022, the fertilizer factory was built in Barauni. How many lakh metric tons of urea has been targeted to be produced per year in Barauni? देखो अब ये अगर आपको आंसर नहीं पता, आपने नहीं पढ़ा है आपने, तो ये आंसर नहीं बता पाओगे, ठीक है। आपको ये आंसर आपको कोई तरीका नहीं अगर नहीं पढ़ा तो, इसीलिए ये इसमें डिस्कशन करने का कोई मतलब ही नहीं था, ठीक है। तो बस इसके बारे में देख लेते हैं कि ये है क्या, ये तो कम से कम पता होना चाहिए। तो बरौनी प्लांट और ये किसका है, तो हिंदुस्तान उर्वरक एंड रसायन लिमिटेड HURL, ये पता होना चाहिए आपको, क्योंकि पता चलेगा आप खाली बरौनी बरौनी करते जा रहे हैं और क्वेश्चन इस पे आ गया, ठीक है। तो ऐसा ना कि ये गलत हो जाए। फिर यहाँ पे आपको नया अमोनियम प्लांट खोला गया है, फिर ये क्यों खोला गया, ये सब बताया गया, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट बस ये है कि लगभग 8,300, ये डेटा को एग्जैक्ट याद नहीं करना है, लेकिन इतना पता होना चाहिए कि ये 500 करोड़ नहीं है, ये 8,000 कुछ करोड़ है, ठीक है। तो इतना तो ज़रूर पता होना चाहिए, ठीक है। अगर याद कर लीजिए तो बहुत ही अच्छा बात है। और इसका ये क्या है, 12.7, ठीक है, ये याद होना चाहिए क्योंकि ये बहुत दिन बाद हम लोग इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और हर नया स्टेप, जैसे शुरू में हमने देखा आपको बायोफ्यूल्स के लिए, अब यहाँ पे फर्टिलाइज़र भी देख रहे हैं, तो ये धीरे धीरे डेवलपमेंट हो रहा है, तो ये सब नई चीज़ें हमारे लिए, तो ये हमें पता होना चाहिए। हम एग्रीकल्चर में एकदम रॉकिंग है, हर चीज़ हमारा एग्रीकल्चर में अच्छा है। ऑब्वियसली प्रोडक्टिविटी वाइज हम लोग इसको बढ़ा सकते हैं, लेकिन हम लोग एग्रीकल्चर में अच्छा करते हैं, लेकिन आपको इस चीज़ में हम ख़राब करते हैं और नया डेवलपमेंट तो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता, ठीक है। I hope ये लास्ट ही क्वेश्चन था, हाँ ये लास्ट क्वेश्चन था। तो देखिए I hope आपको ये सेक्शन अच्छा लगा होगा। मैंने बहुत इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया है आपके लिए, जो कि एक साथ आपको सारा क्वेश्चन करवा दे और आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव आइडिया देते चले। तो आप इसको अब क्या बता रहा हूँ वैसे, ये मुझे शुरू में बोलना चाहिए था कि 1.5 के स्पीड में देख सकते हैं। और लाइक करिए और वेट करिए हमारे नेक्स्ट क्लास का, जिसमें हम लोग नेक्स्ट मंथ को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। और वैसे ही सारे मंथ के करंट अफेयर को कवर कर लेंगे ताकि कोई क्वेश्चन हमसे छूटे ना। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में।